Hello everyone, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। आप लोगों को आपका प्यार मिल गया होगा। काफ़ी लोगों को उम्मीद करती हूँ यूनिवर्स आपको आपका प्यार दे। ओके, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको दिल से thank you, और जो न्यू सब्सक्राइबर है उनको भी दिल से thank you. ओके, और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। टॉपिक आपने थंबनेल पे देख ही लिया होगा कि क्या है। टॉपिक है कि जो मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स हैं, तो आपके रिश्ते पर कोई नेगेटिव एनर्जी है या कोई नेगेटिव इन्फ्लुएंस डाल रहा है या कोई black magic करके रखा है, तो अगर आपको ऐसा फील होता है तो ही आप ये देखिएगा, क्योंकि मैं थंबनेल पे डायरेक्ट लिखूँगी कि black magic है या नेगेटिव इन्फ्लुएंस है या नेगेटिव एनर्जी है, तो ही वीडियो को देखें। ओके, जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इसे गाइडेंस की तरह लीजिए। ओके my dear, चलिए, क्या होता है कि जो नेगेटिव एनर्जी रहती है उसके कारण हमारे रिश्तों में क्या होता है, दरार आना चालू हो जाती है, बातें ख़राब होने लगती है। हम सोचते हैं कि अरे चलिए इनका बिहेवियर ऐसा चेंज हो रहा है, लेकिन कभी-कभी कुछ नेगेटिव एनर्जी ऐसी होती है कि जो हमारे रिश्ते अच्छे खासे बने बनाए रिश्तों को तोड़ देती है। और आप में से काफ़ी लोगों ने ये फील भी करा होगा, जो यहाँ वीडियो देख रहे हैं उन्हें मैं बता दूँ कि आपने ये फील भी करा होगा। ओके, देखिए यहाँ पर फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड निकला है। हम देखेंगे कि वो क्या चाहती है, क्यों ऐसा करती हैं या क्यों ऐसा करता है, क्यों नेगेटिव इन्फ्लुएंस फैला रहा है या क्यों black magic कर रहे हैं आपके ऊपर। ओके, शायद आपके साथ में न्याय हो, क्योंकि यहाँ पर प्रे चालू हो गई है तो थोड़ा सा आपको आवाज़ आ सकती है, तो प्लीज़ देखिएगा, इग्नोर करिएगा उस चीज़ को, ठीक है, प्लीज़। और देखिए मैंने यही कहा, इग्नोर करिएगा। अगर किसी को ऐसा लगता है कि उसके रिश्ते में कोई black magic है या कोई नेगेटिव इन्फ्लुएंस है और यहाँ पूजा हो रही है, तो यहाँ देखिए सबसे कार्ड देखिए आप, कितना मस्त कार्ड निकला है, डेथ का कार्ड निकला है। तो अगर ऐसी कोई सिचुएशन है तो उसका एंड होने वाला है, वो चीज़ें ख़त्म होने वाली है, ये आप हंड्रेड परसेंट समझ लीजिए। ओके, चलिए मैं एक कार्ड और लेना चाहती हूँ, प्लीज़ गॉड बताइए, जब इतना अच्छा आपने कार्ड निकाला है तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि जो मेरे व्यूअर्स हैं उनकी लाइफ में कोई नेगेटिव इन्फ्लुएंस फैला रहा है या black magic कर रहा है, तो चलिए एक कार्ड मैंने निकाल लिया है, ठीक है।
देख लेते हैं कि हमारे जो कार्ड निकले हैं उसमें वो चीज़ आती है या नहीं जिसको हमें जानना है, ठीक है ना। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, ठीक है, और ये गॉड की तरफ से निकला, मैंने बोला था, और प्रे चालू है, आपको आवाज़ आ रही होगी आरती की। तो देखिए डेथ का कार्ड निकला है और यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए संदेश है कि हाँ, आपके जीवन में अगर कोई ऐसी नेगेटिव एनर्जी है या नेगेटिव इन्फ्लुएंस फैलाया गया है तो बहुत जल्द वो चीज़ें आपकी लाइफ से जाती हुई दिख रही है। एट ऑफ सोर्ड्स, ठीक है, देखिएगा मैं बताऊंगी आपको, बहुत क्लियर मैसेज आए हैं। द मैजिशियन, जिसकी बात हो रही थी हमारे पास में कि कोई नेगेटिव इन्फ्लुएंस है या कोई black magic है। चलिए बाहर से अगर कोई साउंड आ रहा है तो प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिए, मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ क्योंकि मैं वीडियो रोक भी नहीं सकती हूँ। देखिए यहाँ पर है two of cups, four of cups, the sun का कार्ड है, okay, seven of cups, wands, three of wands है, फोर ऑफ पेंटिकल्स है, डेविल, ओके, इसी की तलाश थी कि डेविल भी आ गए हैं, और यहाँ पर है फोर ऑफ वॉन्ड्स, ओके। तो देखिए जो एनर्जी मुझे यहाँ पिक हो रही है, जो यूनिवर्स की तरफ से, जो ईश्वर की तरफ से, अल्लाह की तरफ से, जिसको भी आप मानते हैं उनकी तरफ से मुझे एक क्लेरिफिकेशन मिला था, वो है डेथ का कार्ड। जो चीज़ मैं आपसे कह रही थी कि अगर आपके ऊपर कोई नेगेटिव इन्फ्लुएंस है या black magic है, ओके, तो वो चीज़ आपकी लाइफ से ख़त्म होती हुई दिख रही है, था मगर ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। यहाँ क्लियर दिख रहा है कि वो चीज़ ख़त्म हो रही है, ठीक है। तो ये आपके लिए हैप्पी खुशखबरी है कि वो चीज़ ख़त्म हो रही है। पर चलिए हम और क्लियर तो हो ही गया कि है या नहीं है नेगेटिव इन्फ्लुएंस या नेगेटिव एनर्जी या black magic टाइप की चीज़ आपके ऊपर की गई है या नहीं की गई है, आपके रिश्ते पर की है या नहीं की है, ओके। लेकिन अब ये डेथ तो इसका हो ही गया है जो चीज़ करी गई थी, लेकिन क्यों की गई थी और क्या कारण था हम वो भी देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले तो यहाँ मुझे जो क्लियर दिख रहा है वो व्यक्ति जो है आपसे बहुत ज़्यादा ज्वेलस है, आपके फाइनेंस से ज्वेलस दिख रहा है मुझे, आपके इर्द गिर्द ही है, आपकी आंखों पे पट्टी बांध के रखी है। जो व्यक्ति है ना उसने आपकी आंखों पे पट्टी बांध के रखी है, आप स्टक हैं, आपको समझ में नहीं आता है कि वो आपके लिए क्या चालें चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। हालांकि वो आप, आप उसको पहचानते हो, जानते हो, पर आपकी आंखों पे ना पट्टी बंधी हुई है, आप उसे देख नहीं पा रहे हो क्लियर तरीके से। आपके बीच में रह के ही वो चालों को चलता रहता है और ये सारी चीज़ें करता है। जो नेगेटिव एनर्जी है या आपके परिवार में फूट डालना या इस तरह की कोई नेगेटिव इन्फ्लुएंस करना, ताकि आपका जो मनी है, जो आपकी हैप्पीनेस है, जो आपके लव लाइफ का जो रिलेशन है, वो सारी चीज़ें वो कहीं ना कहीं पसंद नहीं करता है, वो आपको हैप्पी नहीं देख सकता है जो व्यक्ति है, ठीक है।
और मुझे यहाँ दिख रहा है कि वो हमेशा जब भी आप खुश होते होंगे ना तो उस आदमी को अच्छा नहीं लगता है या उस औरत को अच्छा नहीं लगता है, वो आपको हैप्पी नहीं देख सकती हैं। तो कुछ ना कुछ नेगेटिव इन्फ्लुएंस आपकी लाइफ में लाती हैं या नेगेटिव एनर्जी आपको ऐसे सेंड करती है कि आपकी फैमिली में हो या आ, किसी लव लाइफ में हो, कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के साथ में हो या फैमिली के साथ में हो, किसी के भी साथ में हो, तो आपका वहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसा स्ट्रगल करना पड़ता है या कुछ लड़ाई झगड़े ऐसे हो जाते हैं या आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स ऐसी आ जाती है कि आपको लगता है कि यार मैं कहाँ फंस गया हूँ। तो बहुत ज़्यादा मुझे यहाँ ये दिख रहा है कि वो व्यक्ति का आपके ऊपर नेगेटिव इन्फ्लुएंस तो है, वो आपको खुश नहीं देख सकता है, आपकी लव लाइफ से जलता है, आपके फाइनेंस से जलता है। यहाँ मुझे ऐसा भी लग रहा है कि कुछ लोगों के लिए कोई आ, ऐसे गर्लफ्रेंड भी हो सकती है। मान लीजिए कि जिस जो आप उसे पसंद नहीं करते हो पर वो आपको पसंद करती हो, ये आपको पसंद भी पता भी है, पर वो व्यक्ति जो है वो आपसे बुरा नहीं कहती है, पर वो मन ही मन इतनी नेगेटिविटी या कुछ black magic या इस तरह का यूज़ कर रही है आप लोगों के बीच में दरार लाने के लिए कि आप लोगों के बीच में दूरियाँ आ जाएं। टू ऑफ कप्स का कार्ड है, आपके इमोशंस, आपके प्यार और आपका फाइनेंस, जो भी सारी चीज़ें हैं, आपके लव लाइफ, शादी, ये सारी चीज़ों पर वो एक black magic टाइप की चीज़ को कर रही है ताकि ये सारा रिश्ता टूट जाए और कहीं ना कहीं उसके लिए जगह बन जाए। तो वो ये चाहती है कि आप लोगों के रिश्ते में दरार आ जाए। देखिए यहाँ पर गौर कीजिएगा आप कि black magic से रिलेटेड अगर मैंने आपको कहा है, काफ़ी लोग इस पे ऑब्जेक्शन उठाएंगे कि black magic टाइप की कोई चीज़ नहीं होती है, तो मैं आपको फिर से कह रही हूँ, हाथ जोड़ के कह रही हूँ, जो लोग ना मानते हो प्लीज़ वीडियो को स्किप कर दीजिएगा, कोई कमेंट मत कीजिएगा, नेगेटिव कमेंट बिल्कुल मत कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ है। और यहाँ पर देखिए डेथ का कार्ड है। जब वीडियो स्टार्ट हुआ था, प्रे स्टार्ट हुई थी, तभी ये डेथ का कार्ड निकल आया था कि वो जो black magic है, यहाँ थ्री कार्ड्स ऐसे निकले हैं जो नेगेटिव बातों को बता रहे हैं। हंड्रेड परसेंट यहाँ पर black magic नाम की चीज़ है, नेगेटिव इन्फ्लुएंस है, नेगेटिव एनर्जी है। आप यकीन मानिए कि आपके रिश्ते पर कोई ना कोई ऐसी चीज़ है जिसके कारण आपका ये रिश्ता जो है बार बार ख़राब हो जाता है, आपके लव लाइफ, इमोशंस, आपके आपका स्ट्रगल बढ़ जाता है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो आपके लाइफ, लव लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट होती है, है ना। तो आपको पता होगा कि वो व्यक्ति कौन है, आप जानते हैं। तो देखिए, बाकी डरने वाली कोई बात नहीं है, मुझे यहाँ क्लियर लग रहा है क्योंकि देखिए मुझे एनर्जी पिक हो रही है कि सबसे पहले तो हमारे पास डेथ का कार्ड निकला था और डेथ का कार्ड यही बता रहा है कि वो सारी चीज़ों का अंत होने वाला है। जो चीज़ें थी, कोई अगर मैनिफेस्ट भी कर रहा था आपके लिए, बुरा मैनिफेस्ट कर रहा था, तो वो भी चीज़ें हटती हुई दिख रही है।
और जो मेरे व्यूवर्स हैं, मैं उन्हें ये बता दूँ कि आप भी जो मैनिफेस्ट कर रहे थे ना, वो होने वाला है। आप भी जानते थे कहीं ना कहीं कि कोई ने आपका घर परिवार को आ, buri nazar लगा दी है या फिर ऐसा कोई व्यक्ति है जो आप लोगों से जलता है, तो आप सिर्फ ईश्वर से दुआ करते आए हैं, यूनिवर्स से दुआ करते आए हैं कि वो हट जाए, वो हट जाए, वो हट जाए। और आज ये होने वाला है। काफ़ी लोगों का रीयूनियन होने वाला है, चाहे कोई कितना भी रोक ले आप लोगों को मिलने से, लेकिन यहाँ मुझे दिख रहा है कि आप लोगों का रीयूनियन होने वाला है। ठीक है, मैं कुछ कार्ड्स और निकालना चाहती हूँ, मुझे कुछ और देखना है, एक चीज़ देखनी है आप लोगों के बारे में कि क्या वो आपकी शादी को तोड़ने के लिए, ओके देखिए यहाँ पर टू ऑफ सोर्ड्स है, टू ऑफ पेंटिकल्स है। तो ये जो पर्सन है, जो भी कोई है, तो वो बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं, बहुत ज़्यादा उनके दिमाग में दिन भर दिन भर यही चलता रहता है कि किस तरह से इस रिश्ते को ख़राब करूं, किस तरह से। और कहीं ना कहीं वो पर्सन को आप भी जानते हैं, वो आपके बीच में से जो आपका पैशंस है, जो आपकी आ, क्या बोलना चाहिए, इमोशंस हैं, जो आपके बीच में फायर एनर्जी है ना, जो आपके पर्सन आपको देख के अट्रैक्ट होते हैं, आप उनको देख के अट्रैक्ट होते हैं, आपके बीच में जो इमोशंस है, आप दोनों की जो बातें हैं एक दूसरों के लिए बहुत अच्छी हैं, तो कहीं ना कहीं वो पर्सन को ये चीज़ें बहुत ज़्यादा खलती है। तो वो टू ऑफ सोर्ड्स और टू ऑफ पेंटिकल्स की स्थिति में मुझे यहाँ पर दिख रहा है वो पर्सन, तो वो बहुत ज़्यादा जगलिंग करता रहता है, कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाता रहता है कि आपको हर्ट कर सके या आपको तकलीफ़ दे सके, इस तरह का वो बहुत ज़्यादा करते हैं। ओके, चलिए दो कार्ड्स निकाले हैं मैंने, इस स्ट्रेंथ का कार्ड है। अब उस पर्सन की हिम्मत भी जवाब दे रही है, कर करके उसने काफ़ी कोशिश कर ली है आप लोगों के ऊपर, लेकिन कहीं ना कहीं यूनिवर्स का आपके ऊपर हाथ है और ईश्वरीय शक्ति आपके साथ में है, तो इस कारण आपका कुछ भी बुरा नहीं हुआ है आज तक उस नेगेटिव एनर्जी के कारण। ठीक है, नेगेटिव एनर्जी के कारण आप लोगों का कभी कोई बुरा नहीं हुआ है, बस थोड़ी बहुत तकलीफ़ें रही हैं। नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, कुछ ना कुछ दर्द, कुछ तो तकलीफ़ें आपके जीवन में बनी रही हैं, लेकिन वो बहुत जल्द ख़त्म होने वाली है। I hope reading आपको पसंद आई होगी और मुझे बताइएगा कि क्या नेगेटिव एनर्जी आप लोगों के बीच में है ऐसी जो आपके रिश्ते को ख़राब कर रही है, या फिर कोई ऐसा नेगेटिव इन्फ्लुएंस फैलाता है, या आपके पार्टनर के ऊपर कोई black magic टाइप की कोई चीज़ है। ठीक है, मैं फिर से कह रही हूँ, जो लोग मानते हों को वही लोग वीडियो को देखिएगा, अन्यथा आप लोग वीडियो को ना देखिए। आप दूसरा वीडियो देख लीजिए जिनको लगता है कि हाँ मेरा पार्टनर इस तरह का बिहेव करता है, मिसबिहेव करता है, कभी अच्छा रहता है अचानक से। देखिए मैं बताती हूँ आपको black magic के सबसे बड़े जो पता चलता है कि हाँ है। अचानक से क्या होता है कि आप हैप्पी हैं, दिन भर तो आपका पूरा अच्छा जाएगा, रात होते होते ही आप लोगों के बीच में किसी न किसी बात पर झगड़ा हो जाएगा या आपके पर्सन जो है कुछ ऐसा मिसबिहेव कर देंगे कि आपको अच्छा नहीं लगेगा। आप सोचेंगे अभी तक तो ये पर्सन अच्छे थे, अचानक से ऐसा क्या हो गया। आपका जो फाइनेंशियल है अच्छा चलता रहता है, अचानक से कुछ ऐसी अनहोनी हो जाती है कि आपके लाइफ में बहुत सब कुछ उथल पुथल हो जाता है। आप सोचते हैं कि अरे ये अचानक से क्या हो गया यार, सब कुछ तो अच्छा चल रहा था। कभी कभी आप अचानक से बैठे बैठे ही रोने लगते हैं, सैड एनर्जी में आ जाते हैं, जबकि आप खुश हैं, सब कुछ अच्छा है, पर आप रो रहे हैं, दिल आपका खुश नहीं है, हैप्पीनेस नहीं है, आपके चेहरे से नूर चला जाता है। ये सारी चीज़ें जो है ना नेगेटिव एनर्जी, नेगेटिव इन्फ्लुएंस के कारण होती है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर जो एनर्जी पिक हुई है इस वीडियो से वो मैंने आपको बता दी है। आई होप जिनको ये वीडियो पसंद आएगी वो लाइक ज़रूर करेंगे और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके लाइफ में है तो बिल्कुल बेफिक्र हो जाइए। जो मैजिक था, जो नेगेटिव एनर्जी थी, नेगेटिव इन्फ्लुएंस था या किसी की buri nazar थी, उसकी डेथ होती दिख रही है। बिल्कुल लास्ट पॉइंट पे है आप लोगों के बीच में ये चीज़ और हैप्पीनेस आएगी। मैं इसका, इस वीडियो का सेकंड पार्ट भी बनाऊंगी कि हाँ वाकई में आपके ऊपर से वो चीज़ हटी है या नहीं हटी है, ओके। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आगे भी कंटिन्यू करूं इस वीडियो को तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ बुरे कमेंट मत लिखिएगा, okay my dear, please please.